Friends, good morning and welcome back my channel educational rk point. तो यहाँ पे देख लीजिए, जैसा कि मैं आपकी कल कोई भी क्लास नहीं ले पाई थी, इसके लिए I am so sorry, लेकिन आज से आपकी लाइव क्लास भी स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि आपको देखा था कि कल मैं शाम में ही चेक चेक हो चुका है, यानी कि लाइव क्लास स्टार्ट अब होने वाला है। तो चलिए आज हम पहले इंग्लिश की क्लास आपको करवा दूँ कि क्या-क्या क्वेश्चंस आते हैं। देखिए अभी बस ओनली प्रैक्टिस कीजिए, आपको जैसे ही ये आपको 15 से 16 तारीख आएंगे, बस सेट प्रैक्टिस करना और उसके बाद कुछ भी नहीं। लेकिन अभी जितने बेसिक्स हैं वो कंप्लीट कर लीजिए, क्योंकि इसमें मैं जितना भी क्वेश्चंस करा रही हूँ वो सारे के सारे क्वेश्चन Practice set करने से आपको क्या बेनिफिट मिलेगा, आपको बस प्रैक्टिस बढ़ेगी, लेकिन Practice set में नंबर ही जब नहीं आएंगे तो क्या फ़ायदा। तो इसलिए मार्क्स लाने के लिए आपको पहले अपना तैयार करना पड़ेगा बेसिक की बेसिक हमारा है क्या, तो बेसिक पहले तैयार कीजिए। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी वाले छोटे से बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, और पुराने हैं तो बस एक लाइक कर दीजिए, वही काफ़ी है। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सारे बच्चों के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। तो आइए जानते हैं कि क्वेश्चंस क्या है। तो यहाँ पे देखिए, जैसे ये है आइटम एंड फ्रेजेस का क्वेश्चन, किसका क्लास है, इसका है ये आइटम्स, ठीक है, और फ्रेज का क्वेश्चन है। आइटम एंड फ्रेज का क्वेश्चन है तो जानते हैं। A beehive, a beehive means क्या होता है, इसे कॉपी पे नोट कर लीजिए और इसे याद कीजिए। ए बीहाइव मतलब होता है एक व्यस्त जगह, एक ऐसा मतलब कि एक बीजी। ये देखिए आपको 20 में ही आएंगे, आपको इससे क्या हो गया ऑप्शंस ढूंढने पड़ेंगे, ये क्वेश्चंस में कैसे आएंगे वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी। ए बोन टू पिक, एक विवाद जिसका निपटारा हो सके। ए केक वॉक मीन्स क्या होता है, केक वॉक, केक, केक से रिलेटेड, यानी कि क्या है, केक आसानी से कट जाता है, इसी के लिए क्या एक आसान कार्य। A chill to the heart, बहुत अधिक भय, यानी कि किसी से चिल टू द हार्ट, बहुत ज़्यादा मुझे डर लगता है उस चीज़ के, तो चिल टू द हार्ट बोलेंगे। ये आप अपने नॉर्मल जीवन में भी यूज कर सकते हैं। एक क्लोज फिस्टेड पर्सन मीन्स क्या होता है, तो एक कंजूस व्यक्ति। और जिन लोगों को टीचिंग एप्टीट्यूड का क्वेश्चंस इंग्लिश में चाहिए तो मैं बेसिकली मैं सोचूंगी, आई मीन कि मुझे अगर मिलता है कहीं से तो मैं आपको ज़रूर प्रोवाइड कर दूँगी, क्योंकि इंग्लिश में मैं इसलिए नहीं पाया क्योंकि इंग्लिश में बहुत ही कम बच्चे हैं, 3 से 4 या ज़्यादा से ज़्यादा मेरे पास 100 बच्चे ही होंगे, लेकिन हिंदी मीडियम के बहुत सारे हैं। यहाँ पे देखिए a dime and dozen, a dime and dozen मतलब क्या होता है कि एक बहुत ही साधारण व्यक्ति, क्या होता है तो एक बहुत ही साधारण व्यक्ति। A flash in the pan, flash in the pan means क्या है कि आप किसी भी पैन में कढ़ाई से भी आप डिनोट कर सकते हैं। कढ़ाई में क्या है कि जब आप कुछ भी डालते हो तो क्या होता है वो क्षणिक, मतलब कि क्षण भर की जो सफलता होती है उसे अचानक परंतु क्षणिक सफलता। फिर क्या है दूसरा, ए फ्लाइंग विजिट मीन्स थोड़ी देर का जो विजिट करते हैं उड़कर, आप कभी इमेजिन कर सकते हो, आप कभी पक्षी हो सकते हो नहीं ना, तो उसी तरीके से एक फ्लाइंग विजिट यानी कि थोड़ी देर का विजिट।
फिर एक गोल्डन मीन, गोल्डन मीन्स क्या होता है कि सोना कभी भी सोना ही होता है, तो एक बीच का रास्ता, हम और जैसे कि आप इंग्लिश में खोज रहे हो मुझसे कोई चीज़, तो एक बीच का रास्ता आपको सबसे अच्छा है क्लास ना लेके आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाए, और बाकी आप क्लास में भी समझ जाओगे तो बेटर है, क्योंकि बिहार के हो तो हिंदी जानते ही हो आप लोग। फिर क्या है, ए हर्क्यूलियन टास्क मीन्स क्या होता है, हर्क्यूलियन टास्क मतलब होता है बहुत ही कठिन कार्य, यानी कि कहा जाता है ना कि उसे हर्क्यूलियन टास्क दे दिया गया, बहुत ही कठिन कार्य। ए नाइन डेज वंडर, चार दिन की चांदनी फिर तो अंधेरी बात, तो आप क्या कहोगे, ए नाइन डेज वंडर। फिर क्या है, ए पेनीलोप वेब मतलब कभी समाप्त न होने वाला, यानी कि कभी ये समाप्त कभी नहीं होगा। ए सोर पॉइंट, एक ऐसा मुद्दा जो लोगों को शर्मिंदा करता हो। ए स्क्वायर डील, ये क्वेश्चंस 2018 में आए थे, 2019 में आए थे, 20 में तो नहीं, लेकिन ये ईमानदारी भरा बर्ताव, तो आप वहाँ पे आपको इंग्लिश में ऑप्शन में क्या रहेगा, ऑनेस्टी, तो आप ऑनेस्टी से ही मार लोगे डायरेक्ट, तो हिंदी और इंग्लिश में कंपैरिजन मत करो। ये स्टैंडिंग जोक मतलब क्या है कि मजाक या हंसी का विषय। ए बाउट फेस टर्न, अपने विचार और दृष्टिकोण से पूर्ण बदलाव, यानी कि तु-, तुरंत पलट जाना। फिर यहाँ पे देखिए, देखिए ये भी क्वेश्चन आपका आया हुआ है, इसमें जितने भी क्वेश्चन है सब आपके आए हुए हैं। एवं बोर्ड मतलब क्या है, स्पष्ट एवं ईमानदारी भरा। आप अगर प्रीवियस का क्वेश्चन देखते हो तो देखना पूछे हुए क्वेश्चन में से ये क्वेश्चन आया है। फिर क्या है, एवं पर मतलब साधारण से ऊंचे स्तर का। एक वन स्लीव, एक ऐसी लाभ पहुंचाने वाले जिसको दूसरों के बारे में, मतलब कि दूसरों को इसके बारे में पता नहीं है। एचिल हिल, एचिल हिल मतलब होता है कमजोर पहलू, जो आपकी कमजोर कड़ियां हैं। फिर एसिड टेस्ट मतलब क्या है, कठिन परीक्षा। Add fuel to the fire, भड़काना और स्थिति को बदतर कर देना, यानी कि इंसल्ट इंज्यूरी भी आप बोल सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये सारी की सारी बातें बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आई होगी। अगर समझ में आई होगी तो एक लाइक तो बनता है, तो लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और पढ़िए। ये मत देखिए, ऐसा नहीं है 200 से 300 बच्चे भी रेगुलर पढ़ ही रहे हैं ना, बहुत बच्चे को है कि फॉर्म भरूंगा तब पढ़ूंगा, ऐसा आप मत कीजिए, पहले से पढ़िए, उन्हीं लोगों को कॉलेज मिलता है, गवर्नमेंट कॉलेज। और जो लोग तुरंत पढ़ते हैं भाई, या तो वो राजेंद्र प्रसाद होते हैं या रोबोट होते होंगे, तो ऐसा नहीं है। तो पढ़ाई कीजिए, कंटिन्यूटी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। आई होप कि आज के लिए आपका दिन मंगलमय हो।